आज Ghaziabad के Khoda Vandana Enclave से बहुत दर्दनाक खबर देखने को मिली। बहुत बड़ा हादसा यहां पर होते होते टल गया। हालांकि सिलेंडर की जो गैस थी वो इस घर में रात को रिसाव हुई और गैस का प्रेशर बन गया, जिस प्रेशर के बाद आप ये तस्वीर जरा देखिए, ये पच्चीस गज का प्लॉट है, यहाँ पर परिवार सो रहा था और जब वो प्रेशर बना तो ये जो पीछे आप देख रहे हैं ये पूरी दीवार है, ये कमरे की दीवार थी और गैस के प्रेशर से कमरे की पूरी दीवार टूट गई। और दीवार टूटने के बाद सिलेंडर जो है, जो गैस का प्रेशर है वो आगे जाके पड़ा। देखिए कितना जबरदस्त प्रेशर था। ये तस्वीर जरा देखिए आप, ये बेहद दर्दनाक आज की तस्वीर है। यहां से प्रेशर पड़ा। चलिए आपको पूरी खबर दिखाते हैं। मैं बिल्कुल एक्सक्लूसिव खबर आपको दिखा रहा हूं। उस घर के अंदर इस वक्त मौजूद हूं। यहां पर एक धनंजय नाम के बिहार के व्यक्ति रहते थे, किराए पर वो रहते थे। यहां पर राकेश जो धनंजय की वाइफ है खुशबू, यहाँ पर धनंजय, खुशबू, उनकी नौ साल की बेटी, उनका तीन साल का एक बेटा इस पच्चीस गज के मकान में एक फ्लोर पे किराए पर रहते थे। और यहाँ पर उनका किचन है, ये किचन आप देख सकते हैं। यहाँ पर ही सिलेंडर रात उन्होंने लगाया था, कल रात को यहाँ पर सिलेंडर उन्होंने लगाया था और वो सिलेंडर कल रात से उसका गैस रिसाव कर रही थी, यानी कि वो जो सिलेंडर नया लगाया गया था कहीं ना कहीं वो लीकेज था, लीक हो रहा था। और जैसे ही पूरी रात वो लीक होता रहा, उनको कोई उसकी खबर नहीं पड़ी, कोई उनको स्मेल नहीं आई। लेकिन जब सुबह खुशबू के दामाद, यानी कि जो बताया जा रहा है यहाँ पे धनंजय और खुशबू, नौ साल की उनकी बेटी, तीन साल का उनका बेटा, वो यहीं पर सो रहे थे इस बेड के ऊपर। आप तस्वीर जरा देखिए, ये वो बेड है जहां पर वो सो रहे थे, ये पूरा बेड है, यहां पर वो सो रहे थे। और उनका जो दामाद है वो एक गार्ड की नौकरी करता था जिनका नाम राकेश है। राकेश सुबह आए इस जीने से, राकेश सुबह इस जीने से जैसे ही अंदर आए तो आप ये तस्वीर जरा देख सकते हैं कि ये आप, मैं आगे दिखाने की कोशिश करूंगा। राकेश इस जीने से ऊपर आए और ये दरवाजा खुशबू की, धनंजय की बेटी ने खोला। उसके बाद लगभग सवा सात बजे की घटना है, सवा सात बजे की बात है। तो ये जो गैस है, इस गैस पर खुशबू की जो बेटी थी, नौ साल की जो बेटी बताई जा रही है, उसने धन राकेश के लिए पानी गर्म करने के लिए गैस गैस जलाई और गैस जलाने के बाद जैसे ही वो सिलेंडर जो लीक हुआ था पूरी रात, जो सिलेंडर रिसाव हुई थी गैस, उस गैस ने पूरे कमरे के अंदर एक प्रेशर बना लिया था। क्योंकि जब सिलेंडर की गैस लीक होती है तो वो धरती से या जमीन से मात्र एक से डेढ़ फुट ऊंची होती है, वो नीचे बैठ जाती है। तो जैसे ही बताया जा रहा है कि जैसे ही यहां पर गैस जलाई गई, ये तस्वीर जरा देखिए, हालांकि जो परिवार के लोग हैं वो घायल हैं, उनको एम्स में भर्ती करा दिया गया है। लेकिन ये तस्वीर आप देखिए, जैसे ही गैस जला दी, जैसे ही गैस जैसे ही गैस जलाई गई और गैस जैसे ही लाइटर से जलाई गई तो एकदम यहाँ पर नीचे रिसाव जो गैस का हो रहा था उसने आग पकड़ ली। और आग पकड़ते ही जैसे ही आग पकड़ी तो राकेश जो है उस बेटी को बचाने के लिए यहाँ से भागे और राकेश बेटी को जैसे ही बचाने के लिए यहाँ से भागे तो उनको भी गैस ने जो आग थी उसने अपनी जकड़ में ले लिया, अपनी पकड़ में ले लिया। और ये जो परिवार है बिहार का रहने वाला, ये पूरी तरीके से घायल हो चुका है। पुलिस ने इनको अभी एम्स में भर्ती कराया। ये तस्वीर आप देखिए, पच्चीस गज का ये फ्लोर है, पांच मंजिल बना हुआ ये मकान है। Khoda Nagar Palika परिषद के अंतर्गत ये मकान आता है। ये हालत है। जैसे ही ये काम हुआ उसके बाद ये तस्वीर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये जो ब्लास्ट, हालांकि बड़ा ब्लास्ट हुआ, गैस का जो प्रेशर था, सिलेंडर नहीं फटा, लेकिन गैस का जो प्रेशर था, गैस का प्रेशर बहुत तगड़ा था, बहुत ज्यादा था। जिस आइए आइए आप आ जाइए। गैस के प्रेशर की वजह से आप तस्वीर जरा देख सकते हैं क्या हालत हुई है। ये जो आप तस्वीरें देख रहे हैं, ये तस्वीर पूरा जो ऊपर तक बंद हो गया है, जल जल गया है ऊपर तक, लेकिन सिलेंडर नहीं फटा। ये एक बहुत बड़ा कह सकते हैं कि आ, एक बड़ा हादसा होने होते टल गया। लेकिन ये तस्वीर जरा देखिए आप किस तरीके से, ये आप तस्वीर जरा देख सकते हैं। यहां पर भी जो हालत है, आइए इधर दिखाइए जरा, ये तस्वीर इधर देखिए जरा, ये किचन है और यहां पर ही वो परिवार सो रहा था। और ये आप प्रेशर में आपको दिखाने की कोशिश करूंगा कि किस तरीके से पकड़ लेंगे भैया आप। ये <clears throat> जो दीवार थी यहां पर, मैं आपसे बाहर से दिखाने की कोशिश करूंगा कि जो दीवार थी वो दीवार कितना जबरदस्त प्रेशर था कि वो दीवार टूट गई। और दीवार का जो प्रेशर पड़ा है, आप तस्वीर जरा देखिए सामने, ये दीवार का प्रेशर सामने पड़ा है और सामने ये जो दीवार टूटी है वहां पर भी मकान में दरार आई। वो ऊपर जो सीट आप देख रहे हैं वहां पर भी दीवार टूटी है। सुबह एक बड़ा दर्दनाक हादसा हुआ। कुछ लोग हैं जिनकी दीवार जो फट के इधर गिरी है, इधर जिनका मकान था वो लोग हैं। क्या हुआ आज सुबह?
कुछ नहीं, मैं खाना बना रहा था। सुबह एकदम पे धमाका हुआ, लगा कि भूकंप हो गया हमें। और उस समय हमारे सेलिंग से कुछ गिरा जो पैर पर लग गया, बाकी बाहर हम लोग भागे। बाद में पता लगा कि ये सब टूट गई। उस समय तो पीछे घूम के कोई नहीं देख रहा था, वो तो बाहर भाग रहा था सब।
यानी ऐसा लगा कि भूकंप आ गया।
हाँ, क्योंकि ऊपर से पूरा दीवार गिरा था इस पर, तो ऑटोमेटिक है कि हिलेगा और टूटा है सब। तो मैं उस कमरे में था।
आप कहाँ पर थे? वो जो सामने ताला लगा हुआ है, तो आप वहीं रहते थे आप?
हाँ, उसी में रहते हैं।
अच्छा, तो वो दीवार जो गिरी तो वहां पर आके गिरी।
ऊपर गिरा तो अंदर लगा कि जैसे भूकंप हो गया, तो हमने बाहर भागा।
अच्छा, आप आप भी यहीं रहती हैं?
हाँ भैया, हम यहाँ पे खड़े थे, बिल्कुल लगा कि अंधेरा तूफान जैसा उठा, तो इतने देर बाहर से आवाज़ आया कि भागो भागो, घर में आग लग गया है।
क्या हुआ सुबह?
कोई लोग बोले कि भूकंप हो रहा है, तो मैंने दोनों बच्चे के लेके बाहर की तरफ भागे।
और कुछ नहीं,
यानी डर लगा एकदम से कि भूकंप आ गया।
और कुछ नहीं।
बाद में पता लगा कि वहाँ पे Gas Cylinder.
हम बाहर में पता चला कि वहाँ पे घर में आग लगा है या कुछ भी हो, लोग हल्ले सब लोग बात किए तो हम लोग ऊपर ताके तो दरवाज़ा देखिए नहीं था, दीवार टूटा हुआ था उसका।
कितने बजे के लगभग की बात है?
वही सात पंद्रह के करीब की कहानी है।
सवा सात, साढ़े ये साढ़े सात बजे के लगभग की घटना है।
हाँ वही है।
ये तस्वीर आप देखिए, ये जो यहाँ पर रहते हैं लोग, ये जैसे ही दीवार प्रेशर बना और वो दीवार का जो प्रेशर था गैस का, वो जो गुबार था वो यहाँ पर आके प्रेशर टूटा और ये जो दीवार थी ये गिरी, तो लोगों को ऐसा लगा कि भूकंप आ गया है। तो यहाँ पे जो रहने वाले लोग हैं वो यहाँ से तुरंत बाहर की तरफ भागे, लेकिन बाद में ये पता लगा कि बराबर के घर में सिलेंडर की वजह से ये पूरा हादसा हुआ है।
भैया जैसे ही यहाँ पे आग लगने की खबर लगी तो सिलेंडर फट गया है, यहाँ सभी इकट्ठे हुए और उनको बाहर निकाला, लेके उनको हॉस्पिटल लेके गए सफदरजंग। वहाँ से उन्होंने किया इनको एम्स में लेके जाओ, और जब एम्स में लेके गए तो ट्रामा सेंटर में उनको भर्ती किया गया और वहाँ अच्छा इलाज चल रहा है। इनमें एक राकेश नाम से जो आदमी है, इनका जो दामाद था वो आई सी यू में भर्ती है, उनका ट्रीटमेंट आई सी यू में चल रहा है। और जो तीन है, एक लेडीज है, दो, एक आदमी और एक उसकी बच्ची है नौ साल की, उनका जो है एम्स ट्रामा सेंटर में इलाज चल रहा है और काफ़ी गंभीर घायल हैं ये।